Hello students, welcome to Toppers Zone. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ का chapter number eight introduction to trigonometry, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Exercise 8.4 को। सो स्टूडेंट्स, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपका कोई भी कंसेप्ट मिस ना हो। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के सेकेंड पार्ट से। Prove that cos A divided by one plus sine A plus one plus sine A divided by cos A is equal to two into secant A. तो देखिए, सबसे पहले हम इसमें लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे और राइट हैंड साइड की इक्वल प्रूव करेंगे। जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है वो है cos A divided by one plus sine A plus one plus sine A divided by cos A. तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चल रहे हैं। अब देखिए, इसके बाद हमें यहाँ से अब हम इसका एलसीएम लेंगे। तो ये एलसीएम जो डिनोमिनेटर है यहाँ पर है one plus sine A into में कोस ए। तो जो एलसीएम आएगा वो आएगा one plus sine A into में कोस ए। तो अब यहाँ देखिए, जब हम इसको डिवाइड करेंगे वन प्लस साइन ए को वन प्लस साइन ए से वन आएगा और यहाँ पर रहेगा कोस ए, और कोस ए को कोस ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा कोस ए का होल स्क्वायर। प्लस में देखिए, यहाँ जब हम कोस ए से करेंगे तो यहाँ पर खाली वन प्लस साइन ए रहेगा और वन प्लस साइन ए को वन प्लस साइन ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर। अब देखिए, हम इसका होल स्क्वायर खोलेंगे, कोस ए का होल स्क्वायर जो होता है ये इक्वल टू आएगा कोस स्क्वायर ए, और यहाँ पर वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर में हम आइडेंटिटी यूज कर रहे हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो आइडेंटिटी होगी वो होगी ए स्क्वायर प्लस में B square plus two A B. तो जो ए है वो वन है और जो बी है यहाँ से वो साइन ए है। तो अब देखिए, यहाँ पर जब हम इसका ओपन करेंगे स्क्वायर तो यहाँ से वन का स्क्वायर वन प्लस में साइन स्क्वायर ए प्लस में two into sine A divided by one plus sine A into में कोस ए। अब देखिए, इसके बाद जब हम इसे आगे लिखेंगे तो देखिए ये जो cos square A plus sine square A, ये आइडेंटिटी हमने पढ़ी हुई है, cos square A plus sine square A is equal to होता है वन। तो हम ये cos square A plus sine square A की जगह हम इसे लिख रहे हैं वन प्लस में ये वन है, इसको एज इट इज लिखेंगे, plus two sine A divided by one plus sine A into में कोस ए।
अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में हम वन में वन ऐड करेंगे तो one plus one is equal to two plus two sine A divided by one plus sine A into में कोस ए। अब देखिए आगे जो ये इन दोनों में से टू कॉमन लेंगे तो नेक्स्ट हम लेंगे टू कॉमन ले रहे हैं यहाँ से, जब हम टू कॉमन लेंगे तो यहाँ पर आएगा one plus sine A divided by one plus sine A into में कोस ए। अब देखिए आगे जो ये नेक्स्ट स्टेप है तो वन प्लस साइन ए है, इससे one plus sine A cancel हो जाएगा तो यहाँ से आएगा two divided by cos A. अब देखिए हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं two into one by cos A, और ये टू जो है ये एज इट इज़ लिखेंगे, और जो ये वन बाय कोस ए है ये सीकेंट ए के इक्वल होता है। तो यही हमें प्रूव करना था, यही हमारी राइट हैंड साइड है। सो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया एक्सरसाइज 8.4 का क्वेश्चन नंबर 5 का second part. So thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।